Good morning friends, GS Vaani में आपका स्वागत है। सामान्य हिंदी की क्लास में आज हम पढ़ने वाले हैं हिंदी की शब्द व्यवस्था तथा शब्द संपदा, और इसी के साथ पढ़ने वाले हैं तद्भव तत्सम। तो फ्रेंड्स, तद्भव तत्सम पढ़ने से पहले हमें हिंदी की शब्द व्यवस्था तथा शब्द संपदा को समझना जरूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। हिंदी की शब्द व्यवस्था तथा शब्द संपदा। ध्वनियों का वह समूह शब्द कहलाता है जिसका कोई विशेष अर्थ हो। शब्द भाषा की लघुत्तम, स्वतंत्र और सार्थक इकाई होता है। हिंदी की शब्द संपदा का वर्गीकरण विभिन्न आधारों पर किया जा सकता है। उनमें कुछ आधार निम्नवत हैं। उत्पत्ति व्युत्पत्ति की दृष्टि से, निर्माण या गठन की दृष्टि से, प्रयोग के संदर्भ की दृष्टि से, परिवर्तनशीलता या परिवर्तनीयता की दृष्टि से, रूप या प्रयोग का आधार। उत्पत्ति की दृष्टि से शब्द भंडार। हिंदी में उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के चार प्रकार हैं। कौन कौन से हैं? तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। तत्सम शब्द। तत्सम अर्थात तत् प्लस सम। तत् मतलब उसके, सम मतलब समान। यहाँ उसका तात्पर्य संस्कृत है। तत्सम शब्द वे शब्द हैं जिन्हें संस्कृत से उसी रूप में लिए गए हैं जैसे वे संस्कृत में मिलते थे। यहाँ कुछ उदाहरण दिए गए हैं। जो शब्द संस्कृत में है वही सेम हिंदी में है। माता, जल, तप, दान, अन्न, अंग, अंधकार, उदार, सत्य, हानि आदि। अब पढ़ते हैं तद्भव शब्द। तद्भव दो शब्दों के मेल से निर्मित है। तत् प्लस भव, उसके या उससे निर्मित। जो शब्द संस्कृत के समान नहीं है लेकिन कुछ परिवर्तन के साथ हिंदी में लिए गए हैं, जैसे अंधकार से अंधेरा, अग्नि से आग, अष्ट से आठ। यहाँ अंधकार संस्कृत का शब्द है, अग्नि संस्कृत का शब्द है, अष्ट संस्कृत का शब्द है। यहाँ कुछ अभ्यास प्रश्न दिए गए हैं, चलिए उनको समझते हैं। ये है तत्सम शब्द और ये तद्भव, ये तत्सम और ये तद्भव। तत्सम शब्द है दधि, इससे तद्भव शब्द बना है दही।
क्षेत्र तत्सम शब्द है, खेत तद्भव, क्षेत्र से खेत बना है। दुग्ध तत्सम शब्द है और दुग्ध से बना है दूध, तद्भव शब्द है। नृत्य तत्सम शब्द है और नृत्य से बना है नाच, जो तद्भव शब्द है। पक्ष तत्सम शब्द है, पक्ष से बना है पंख, जो तद्भव शब्द है। पृष्ठ तत्सम शब्द है और पीठ, पन्ना तद्भव। ऐसे ही आगे पढ़ते हैं। लज्जा, लाज, निर्दर, निडर, सप्तशती तत्सम शब्द है, सतसई तद्भव, शर्करा तत्सम, शक्कर तद्भव, होलिका तत्सम, होली तद्भव, मौक्तिक तत्सम, मोती तद्भव, क्षीर तत्सम, खीर तद्भव, नव्य तत्सम, नया तद्भव, कर्पूर तत्सम, कपूर तद्भव, मक्षिका तत्सम, मक्खी तद्भव, हरिद्रा तत्सम शब्द है, हरिद्रा से बना है हल्दी, तद्भव शब्द है। उल्लास तत्सम शब्द है और हुलास तद्भव शब्द है। नारिकेल तत्सम, नारियल तद्भव, श्रृंग तत्सम, सींग तद्भव, एकल तत्सम, अकेला तद्भव, कर्पण तत्सम शब्द है, कपड़ा तद्भव, चूर्ण तत्सम शब्द है, चूरन तद्भव शब्द, रात्रि तत्सम शब्द है और रात तद्भव, तिक्त तत्सम, तीता तद्भव, श्वसुर तत्सम, ससुर तद्भव, व्याघ्र तत्सम शब्द है, बाघ तद्भव, मातृ तत्सम, माँ तद्भव, मुद्रिका तत्सम, मुद्री तद्भव, धृष्ट तत्सम, ढीठ तद्भव, तीर्थ तत्सम शब्द है, तीर्थ तद्भव, दृष्टि तत्सम शब्द है, दीठ तद्भव, सूर्य तत्सम, सूरज तद्भव, अग्निष्ठिका तत्सम शब्द है, अंगीठी तत्सम तद्भव, मुख तत्सम है, मुंह तद्भव, रोम तत्सम शब्द है, रोआ तद्भव, खंडग्रह तत्सम शब्द है, खंडहर तद्भव, कर्ण तत्सम, कान तद्भव, दंत तत्सम, दांत तद्भव, द्विवर तत्सम शब्द है, देवर तद्भव शब्द है, मृक्षण तत्सम शब्द है, मक्खन तद्भव। कोटि तत्सम करोड़ तद्भव। कशपट्टिका तत्सम शब्द है कसौटी तद्भव। तैल तत्सम शब्द है तेल तद्भव। पिप्पल तत्सम पीपल तद्भव। खरपट तत्सम खप्पर तद्भव। धैर्य तत्सम शब्द है धीरज तद्भव शब्द। घृत तत्सम शब्द है घी तद्भव शब्द। तत्सम शब्द है अंगुष्ठ तद्भव अंगूठा। तत्सम शब्द है अहिफेन तद्भव अफीम। अंजलि तत्सम शब्द है अंजुल तद्भव। आम्रचूर्ण तत्सम अमचूर तद्भव। अंध तत्सम अंधा तद्भव। अलग्न तत्सम अलग तद्भव। अक्षवाट तत्सम अखाड़ा तद्भव। आषाढ़ तत्सम आषाढ़ तद्भव। आचमन तत्सम अचवन तद्भव। अशीति तत्सम अशी तद्भव। अपठ तत्सम शब्द है अपढ़ तद्भव। आखिर तत्सम शब्द है अहेर तद्भव। आकार तत्सम आकर तद्भव। अक्षत तत्सम शब्द है अक्षत तद्भव। अंत्र तत्सम आंत अंतड़ी तद्भव। आमलक तत्सम शब्द है आंवला तद्भव। अंगड़ तत्सम शब्द है आंगन तद्भव। ऐला तत्सम शब्द है इलायची तद्भव। आदित्यवार तत्सम इतबार तद्भव। ईक्षु तत्सम शब्द है ईख तद्भव। अम्लिका तत्सम शब्द है इमली तद्भव। ईंधन तत्सम ईंधन तद्भव। इष्टिका तत्सम शब्द है ईंट तद्भव। उपर्युक्त तत्सम शब्द है उपरोक्त तद्भव। उलूखल उलूखन तत्सम शब्द है ओखली तद्भव। एकल पुत्र तत्सम शब्द है एकलौता तद्भव। उपल तत्सम ओला तद्भव। अवर तत्सम और तद्भव। कूष्मांड तत्सम शब्द है कुम्हड़ा तद्भव। कृत्यग्रह तत्सम शब्द है कचहरी तद्भव। कूर्चिका तत्सम शब्द है कूची तद्भव। आइए अब देशज शब्द समझते हैं। देशज शब्द वे शब्द हैं जिनका जन्म देश में ही हुआ है। देशज शब्द की एक विशेषता यह भी है कि उसमें लोक या अंचल की संस्कृति की महक महसूस की जा सकती है। भारत में दूसरी भाषा से लिए गए शब्द भी देशज कहलाएंगे अगर उस भाषा का जन्म भारत में हुआ हो। यहाँ पर कुछ प्रमुख देशज शब्द दिए गए हैं, जैसे द्रविड़ भाषाओं से अपने गठन से। द्रविड़ भाषाओं से उड़द, ओशारा, कच्चा, कज्जल, कटोरा, काका, कुटी, कुप्पी, केतकी, चक्का, चिकना, चूड़ी, झंझा, झूठ, टंटा, टोपी, ठेस, डंका, नीर, पापड़, पिंड, पेट, भंगी, माला, मीन, मुकुट, लाठी, लोटा, सूजी, इडली, डोसा, सांभर, पिल्ला आदि शब्द द्रविड़ भाषाओं से लिए गए हैं। अब इधर देखते हैं अपने गठन से। अनुकरणात्मक या ध्वन्यात्मक शब्द अंडवंड, ऊटपटांग, कड़क, किलकारी, खटपट, खर्राटा, गड़गड़, चटक, चटपटा, चिड़चिड़ा, चुटकी, छिछला, झंकार, टंकार, ठठेरा। अनुकरणात्मक या ध्वन्यात्मक शब्द अंडवंड, ऊटपटांग, कड़क, किलकारी, खटपट, खर्राटा, गड़गड़, चटक, चटपटा, चिड़चिड़ा, चुटकी, छिछला, झंकार, टंकार, ठठेरा, भभक, भोंपू, कटकटाना, खटखटाना, खुरचना, घुड़की, सनसनाहट, हिनहिनाना, अक्खड़, अंटसंट, किलबिलाना, गुदड़ी, झक्की, हेकड़ी, अचकचाना, अल्लम गल्लम, ओझल, अचानक, अटपटा, इठलाना, अलबेला, उमंग, कनकना, कचारना, कटकना, कदली, किचर पिचर, कंटक, कौंधना, काच, कचोटना, किनर मिनर, कराहना, खनन खनन, खूसट, खुर्राट, खोखला, खर्रा, खद्दर, खुरदरा, खटना, खूंटी, खचाखच, गिड़गिड़ाना, गुद्दा, गिरगिट, गेंदा, गुपचुप, गोंद, घेंघा, घमंड, घोंसला, गुमड़ना, रेबड़, घाघरा इत्यादि। ये वे शब्द हैं जिन्हें हम आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग में लाते हैं। आइए अब देखते हैं विदेशज शब्द। विदेशज शब्द वे शब्द हैं जो हमारे देश में नहीं उपजे बल्कि सांस्कृतिक आदान प्रदान की प्रक्रिया में हिंदी भाषा में स्वीकार किए गए हैं। हालांकि विदेशज और देशज दोनों ही प्रकार के शब्द दूसरी भाषाओं से संबद्ध होते हैं, किंतु देशज शब्दों का संबंध इसी देश की भाषाओं और विदेशज का विदेशी भाषाओं से होता है। यहाँ प्रमुख विदेशज शब्द के अभ्यास दिए गए हैं, चलिए देख लेते हैं। तुर्की शब्द उर्दू, काबू, कैंची, कैंची तुर्की शब्द है। कुली, कुर्की, चाकू, चाकू तुर्की शब्द है। चिक, चम्मच, चम्मच भी तुर्की शब्द है। चकमक, चेचक, तमगा, तलाश, तुर्की, तोप, तोशक, नौकर, बारूद, बहादुर, बेगम, मुगल, लफंगा, लाश, सराय, सुराग, आका, आगा, उज़्बक, कालीन, चारपाई भी तुर्की शब्द है। चुगल, चोगा, जाजिम। अरबी शब्द अजब, अजीब, अदालत, अक्ल, अल्लाह, अशर, आखिर, आदमी, आफत, इनाम, इजलास, इज्जत, इलाज, ईमान, उम्र, एहसान, जवाब, जहाज, जलेबी, जलेबी भी अरबी शब्द है। जिक्र, तमाम, तकदीर, तारीख, तकिया, तरक्की, दवा, दावा, दिमाग, दुनिया, नतीजा, नहर, नकल, फ़कीर, फ़िक्र, फैसला, बहस, बाकी, मुहावरा, मदद, मजबूर, मुकदमा, मौसम, मौलवी, मुसाफिर, यतीम, राय, लिफाफा, बारिश, शराब, हक, हज़म, हाजिर, हिम्मत, हुक्म, हैज़ा, हौसला, हकीम, हलवाई, अदा, अदावत, अमीर, इमारत, इरादा, इशारा, इस्तीफ़ा, कदम, कसरत, कशर, कायदा, किला, कतरा। पढ़ते हैं फारसी शब्द। आबरू, आतिशबाजी फारसी शब्द है। आराम फारसी शब्द है। आमदनी फारसी शब्द है। आवारा फारसी, आवाज़ फारसी, उम्मीद फारसी, उस्ताद, चापलूस फारसी, कारीगर फारसी, किशमिश फारसी, कुर्ता फारसी, कुश्ती, कूचा, खाक, खुद, खुदा, खामोश, खुराक, गरम, गज, गवाह, गिरफ्तार, गिर्द, गुलाब, गुलाब भी फारसी शब्द है। चादर, चालाक, चश्मा, चेहरा फारसी शब्द है। जहर, जलसा, जुलूस, जार, जिंदगी फारसी शब्द है। जागीर, जादू, जुर्माना, जोश, तबाह, तमाशा, तनख्वाह, ताज़ा, तेज़, दंगल, दफ्तर, दरबार, दरोगा, दवा, दिल, दिल भी फारसी है। दीवार, दुकान, नापसंद, नापाक, पाजामा, पर्दा, पैदा, पुल, पेश, बारिश, बीमार, बुखार, बर्फ़ी भी फारसी है। मज़ा, मलाई, मकान, मजदूर, मुश्किल, मोर्चा, याद, याद भी फारसी शब्द है। यार, यार भी फारसी शब्द है। राह, लगाम, लेकिन, वापिस, शादी, शादी भी फारसी शब्द है। सितार, सरदार, समोसा भी फारसी शब्द है। साल, सरकार, हफ्ता, हज़ार, अंगूर भी फारसी शब्द है। अंजीर फारसी शब्द है। अदा, अफसोस, अमरूद, आईना, आवदार, आइंदा, कबूतर भी फारसी शब्द है। किनारा, कुश्ती, गर्द, गल्ला, गिरह, गोला, गोश्त, दीदार। अब देखते हैं अंग्रेजी शब्द। अपील, कोर्ट, मजिस्ट्रेट, जज, police, tax collector, deputy officer, vote, pension, copy, pencil, pen, pin, paper, library, school, college, अस्पताल, doctor, compounder, nurse, operation, ward, plague, malaria, cholera, hernia, diphtheria, cancer, coat, collar, pant, hat, sweater, hat, boot, jumper, cup, plate, lamp, gas, माचिस, Cake, toffee, biscuit, toast, chocolate, jam, jelly, train, bus, car, motor, scooter, cycle, battery, engine, union, rail, ticket, parcel, post card, money order, station, office, clerk, guard, agent. अब यहाँ कुछ शब्द दिए गए हैं, इनको भी देख लेते हैं। चीनी शब्द, चाय और लीची, ये चीनी शब्द हैं। 2। भाषाओं के शब्द, अन्य भाषाओं के शब्द, जापानी शब्द झम्पान, रिक्शा, रिक्शा जापानी शब्द है। पुर्तगाली शब्द अनानास, आल्पीन, गमला, गिरजा, चाबी, चाबी पुर्तगाली शब्द है। नीलाम, पपीता पुर्तगाली शब्द है। पावरोटी, पादरी, बम्बा, बाल्टी पुर्तगाली शब्द है। फीता, अलमारी, अचार, अचार पुर्तगाली शब्द है। फ्रेंच शब्द, अंग्रेज, कारतूस, कूपन, फ्रांसीसी, रेस्तरां। डच शब्द, तुरुप, बम, तांगे का एक पुर्जा। रूसी शब्द कौन कौन से हैं? रूबल, वोडका, स्पुतनिक। संकर शब्द, कुछ शब्द दो भाषाओं के मिलने से बन जाते हैं, जिन्हें संकर शब्द कहा जाता है। सामान्यतः इनका विवेचन कम ही किया जाता है, किंतु कुछ विद्वान इन्हें स्वीकृति प्रदान करते हैं। जैसे कुछ शब्द इस प्रकार हैं। थानेदार, ये हिंदी और फारसी का शब्द है। परदानसीन अरबी और फारसी। वोटदाता अंग्रेजी और तत्सम। लाज शर्म हिंदी और फारसी। फैशन परस्त अंग्रेजी और फारसी। परस्त हो गया फारसी और फैशन हो गया अंग्रेजी शब्द। मोटर गाड़ी अंग्रेजी और देशज। मोटर हो गया अंग्रेजी शब्द, गाड़ी हो गया देशज। बदहजमी फारसी और अरबी। निर्माण या गठन की दृष्टि से शब्द भंडार। निर्माण या गठन की दृष्टि से शब्दों के तीन भेद किए जाते हैं, रूढ़, यौगिक तथा योगरूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द कौन से हैं? ये वे शब्द हैं जिनकी ध्वनियों को अलग करके कोई अर्थ नहीं निकाला जा सकता या जिनकी व्युत्पत्ति ज्ञात ना हो, जैसे हाथ, पेट, किताब। अब किताब को अलग करके कोई अर्थ निकलेगा क्या? नहीं निकलेगा ना। यौगिक शब्द, ये वे शब्द हैं जो दो या दो से अधिक रूढ़ शब्दों से मिलकर बनते हैं तथा जिनका अर्थ दोनों के अर्थ जुड़ने से निर्धारित होता है, जैसे पुस्तकालय, हथगोला, जलज इत्यादि। यौगिक शब्दों की रचना के आधार पर उपसर्ग, प्रत्यय, संधि और समास हैं। अब देखते हैं योग रूढ़ शब्द। ये वे शब्द हैं जो संरचना की दृष्टि से यौगिक हैं, किंतु इनका अर्थ एक विशेष रूप में रूढ़ हो चुका है। उदाहरण के लिए पंकज शब्द का यौगिक दृष्टि से अर्थ होगा कीचड़ में जन्म लेने वाला। क्या होता है? कमल। किंतु इसका प्रचलित अर्थ है कमल, जो कि रूढ़ हो चुका है। ऐसे ही नीलकंठ आदि शब्द भी इसी प्रकार के हैं। प्रयोग के संदर्भ की दृष्टि से शब्द भंडार। प्रयोग क्षेत्र के आधार पर शब्द के तीन वर्ग हैं: सामान्य शब्द, पारिभाषिक शब्द, अर्ध पारिभाषिक शब्द। सामान्य शब्द कौन कौन से हैं? सामान्य शब्द सामान्य व्यवहार की भाषा में प्रयुक्त होते हैं। सामान्य शब्द का निश्चित और वस्तुनिष्ठ अर्थ होना जरूरी नहीं है। सामान्य शब्दों के पर्यायवाची शब्दों को एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग किया जा सकता है, जैसे चलना, फिरना, भरा, खाली, उल्टा, टेढ़ा, पानी, दाल, रोटी, चाय, शरबत, लिखाई, पढ़ाई, दुकान, दफ्तर, गाड़ी, बस, साइकिल, तांगा, धोती, पाजामा, कोट, कॉलर, किताब, पुस्तक, कलम, स्याही, कागज आदि सामान्य शब्द हैं। पारिभाषिक शब्द क्या है? पारिभाषिक शब्दों का अर्थ और संदर्भ पूर्णतः परिभाषित रहता है। इन शब्दों का अर्थ एकदम निश्चित और वस्तुनिष्ठ होता है। प्रत्येक विषय क्षेत्र की अपनी पारिभाषिक शब्दावली होती है, जैसे शासन में वरीयता, वरिष्ठता, शासन, प्रशासन, अनुशासन, आय व्यय, अधिनियम, नियम, उपविधि, विधान, प्रावधान, सचिव, निदेशक, न्यायाधीश, न्यायमूर्ति, वादी, प्रतिवादी आदि। विज्ञान में संकरण, परासंकरण, अणुसंकरण, परागण, परिनिषेचन, पार संयुग्मन, एक्सरे, अणुसूत्र, तुल्यभार आदि। आयुर्वेद में जात जैविकी, प्रजाति एकक, अल्प परक्तता, रक्तचाप, अस्थिद्विभंग, पैत्तिक ज्वर, सतत ज्वर, विरामी ज्वर इत्यादि। अर्थशास्त्र में अनिवार्य, अर्जन, मुद्रास्फीति, चेक, धनादेश, अर्थव्यवस्था, अधिशेष, प्रतिभूति, अभ्यर्पण मूल्य इत्यादि। अर्ध पारिभाषिक शब्द वे शब्द जो किसी संदर्भ में पारिभाषिक शब्द बन जाते हैं और किसी संदर्भ में सामान्य शब्दों सा व्यवहार करते हैं, जैसे रस, मांग, बल, तेज, धात, ऊर्जा आदि। रूप के प्रयोग के आधार पर शब्दों के भंडार। रूप के प्रयोग के आधार पर शब्दों के दो प्रकार होते हैं, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द कौन से हैं? कुछ शब्द ऐसे हैं जिनका वाक्य में प्रयोग करने पर रूप बदलता है, उन्हें विकारी शब्द कहा जाता है। जिन शब्दों का रूप, लिंग, वचन या काल आदि के परिवर्तन के कारण बदलता है, जैसे संज्ञा, लड़का, लड़के, लड़कियां आदि। सर्वनाम, वह, वे, वही इत्यादि। विशेषण, काला, काले, काली इत्यादि। क्रिया, जाता है, जाती है, जाते हैं आदि। अविकारी शब्द। अविकारी शब्दों का रूप किसी भी स्थिति में परिवर्तित नहीं होता है, जैसे क्रिया विशेषण, धीरे, आज, कल, यहाँ, वहाँ, इधर, उधर आदि। अब जैसे कल को आप परसों तो नहीं कह सकते, कल तो कल ही रहेगा, आज आज रहेगा। संबंध बोधक शब्द मैं, से, पर, से, आगे, की ओर, के नीचे आदि शब्द संबंध बोधक शब्द हैं। समुच्चय बोधक शब्द और, परंतु, या, इसलिए, तो, यदि आदि समुच्चय बोधक शब्द हैं। विस्मयादिबोधक शब्द अरे, उफ, अल्लाह, राम राम आदि विस्मयादिबोधक शब्द हैं। यहीं पे हमारा आज का चैप्टर फिनिश होता है। धन्यवाद।